जोदो इस स्टुडेंट नोभ त्यूटर नभल नाइन जोब लोगों का रहेगा, लूप लोगों के एक्सराइज रहेगे और exercise है 9 वह चो exercise के सबसे पहला कुश्चन है कुश्चन नमबर एक कुश्चन नमबर एक कुश्चन नमबर एक में find the blanks यानि कि खाली जगे को भरना है पॉइंट नमबर एक कुश्चन एक का पॉइंट नमबर एक पहला पॉइंट यानि कि इस ब्लेंग खाली जगे को भरना है कि खाली जगे के स्थान पर क्या आएगा यहां पर बच्चो ऑफ यानि कि मल्टीपल को रिप्रेजेंट करता है गोना को रिप्रेजेंट करता है यहां परम किस तरीके से सुलूशन करेंगे 50% 50 percentage का बच्छो कितना होता है 1 upon में 100 कर लेंगे और यहां पर कितना हो जाएगा 140 हो जाएगा बच्छो यहां पर अगर हम देखें यहां से तो 20 से कर जाता है 20 240 कर जाता है और 20 से 100 भी 7 वार और 5 वार 5 ती रीज़ा 15 21 का अगर हम 21 का अगर इंटू किसमें तीन में करेंगे तो 20 सोरी साथ का इंटू करेंगे तो 21 आ जाएगा इस आधार पर इस खाली स्थान पर कितना जाएगा बच्छो 21 आ जाएगा यहां यहां से हमने यहां से 140 और 100 किस से कट जाते हैं यह 20 से कट जाते हैं तो 20 से हमने 100 को काटा 20 से हमने 140 को काटा तो बीस बीस पंजे सो और बीस सत्य एक सो चालेस पांस से अगर हम 15 को काटें तो तीन बार 53 जा 15 तो तीन से तीन की गुणा अगर हम सेविन में करते तो उसका मान कितना आ जाता है 21 आ जाता आए बच्चों नेश्ट पॉइंट्स जीखते हैं कि लेश्ट पॉइंट में है viens खाली स्थान है या पर परसंटेज शुका एक हमसे पूशा गया है इस बसको का पर क्या आएगा यह हमसे पूस्च आ गया है बच्चों हम यहाँ से जब सूलेशन करेंगे तो हम मान लेते हैं यह X है कि X percentage of 64 equal to 16 जो X है अब X की value हमको निकाल ली तो इसको हम लिख सकते हैं X upon 100 into 64 is equal to 16 लेते हैं क्रोस गोड़ा कर सकते हैं तो X का मान कितना हो जाएगा 16 into 100 upon 64 64 से काटेंगे तो बच्चो कितनी बार कटेगा 25 तो यहां पर हमारे कि आ जाएगा 25 आ जाएगा बच्चो विलाइक खाली इस्थान पर कितना जाएगा 25 आएगा आप एक वार फिर से चेक करके देख सकते हैं कि खाली इस्थान परसंटेज ओफ 64 is equal to 16 है अब यहां पर हमने क्या कहां यहां पर जो माना है कि माना कि यह X परसेंट है खाली के इस्थान पर एक्स के वैल्यू मान लेते हैं तो एक्स परसेंटेज ओफ 64 बराबर 16 के तो एक्स अपन हंडेड हो जाएगा इंटो और गुणा को रिप्रिचान करता है इंटो 64 बराबर 16 तो डियर स्टुजेंस हम हंडेड की गुणा 16 में करके 64 से डिवाइड कर द दिवाइड हो जाएगा वच्चा इस तरीके से यहाँ पर कितनी वैल्यू आ जाएगी 25 आ जाएगी अब नेश्ट पॉइंट जैसे नेश्ट कोश्चन है यह भी बिलैंक्स है परसेंटेज और ओफ 300 इक्वल 225 अब यहाँ पर खाली के इस्थान पर यानि के विलैंक्स पर क्या आएगा तो यहाँ पर हमां लेते हैं कि एक्स हैं कि एक्स परसेंटेज ऑफ 300 बरावर 225 इसका जब सॉलोशन करेंगे तो डियर स्टुडेंस एक्स अपन हंडेट कर लेंगे इंटो थ्री हंडेट 225 यहां पर दो जिरो से दो जिरो कर जाता है एक्स की वेली हो जाएगे 225 अपन त्री तीन से काटेंगे अब कि 321 और 35 15 कितने परसेंटेज आएगा गुद्छ सेवन्टी फाइफ परसेंटेज आजएगा कहने का मतलब यहां से हो जाएगा कि जो खाली स्थान था जो खाली स्थान था वहां पर क्या जाएगा 75 आजएगा यानि कि 75 परसेंटेज ओफ 300 एक्वाल टू 225 यानि कि खाली इस्थान पर क्या आएगा बच्चों यहां पर 75 आ जाएगा इसी प्रिकार एक नेश्ट कुश्टन फिर से देख लीजेगा आप लो कुश्टन नंबर फॉर्थ कुश्टन नंबर कुश्टन फास्ट का फॉर्थ पॉइंट 25 परसंटेज ओफ ब्लैंक्स एकवल टो 13 अच्चों यहां पर ब्लैंक्स में क्या आएगा इसीच को हमको देखना है मान के चलिएगा कि ब्लैंक्स में X हैं तो हम क्या काम करेंगे 25 परसंटेज ओफ एक्स इसकार टो 13 अब अच्चों एक्स की अगर हम बैल्यू निकाल लेते हैं तो समय लीजेगा कि जो बलैंक्स हैं वहां पर उस हो पर अंक्र आएगा X की value या जो भी आएगी वही blanks का माहना होगा तो अब यहां पर हम solve करते हैं इसको लिख सकते हैं 25 अपोन हंडेड इन्टो एक्स He's got to 13 25 से काटेंगे 25 चार की गुणा 13 में करेंगे तो तेरे चोका 68 तेरे चोका 52 पीला तेरे 5 अजय सकते हैं 25 अभल Maxim वीला, जब कतनागेश pipe सकते हमसल आएपए kamiझ较 तो यह अँजगाजा तो गिझार उसके हैंगेव साओपधाई और नएभस झाया झाया लो जाजगो मान अझार 15 अभल